उन्नाव गैंगरेप पीड़िता की मौत के बाद परिवार अभी तक गम से नहीं उभर पाया। परिवार के लोग अब भी मृतका की समाधि के पास ही इंसाफ की आस में बैठे हैं। मृतका की बहन ने इंसाफ के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने की गुहार लगाई है। मृतका की बहन का कहना है कि वो पीएम मोदी से मिलना चाहती है। वो मामले को लेकर पीएम मोदी से न्याय की गुहार लगाना चाहती है ताकि उसके बहन को इंसाफ मिल सके।
हम भी मोदी मोदी जी से मिलना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं। या तो फिर हमें न्याय दिला दो, या तो फिर हमें इस दुनिया से बाहर कर दो, कहीं भी भेज दो, किसी भी कोने में। बस हम और कुछ नहीं कहना चाहते।
इससे पहले मृतका की बहन ने कहा था कि उन्हें जान के बदले जान चाहिए। अगर उनकी जान नहीं ले सकता है कोई तो हमारी जान ले ले, बात खत्म हो जाएगी। एक समाधि बनी है, सारी समाधि बनवा दे।
उन्हीं उनकी तरफ से आश्वासन ये दिया गया है कि बहुत जल्दी कार्रवाई हो रही है, हो जाएगी, परेशान मत हो, तुम्हें मतलब जो भी उनको बोलना था वो बोले हैं। हमने उनसे ये बोलना है कि हमें उन जिन्होंने हमारी बहन को ज़िंदा जलाया उन्हें आप लोग इनकाउंटर कर दीजिए, उन्हें फांसी दे दीजिए, उसके बाद हमें यही न्याय चाहिए और हमें क्या चाहिए। हमें धाराओं से कोई मतलब नहीं है। हमारी बहन के साथ जब बलात्कार हुआ था, जब हम न्याय मांग रहे थे दो साल पहले, और लालगंज में बलात्कार हुआ था, वहाँ पर ना कोई इंक्वायरी बैठाई गई, वहाँ पर कोई जांच नहीं हुई, कोई पड़ताल नहीं हुई, उसमें एक मुलजिम पकड़ा गया, खुलेआम घूम रहा था। तब हाँ, तब पुलिस प्रशासन कहाँ गया था? जब हम तड़प रहे थे, रो रहे थे, तब सोच रहे थे कि आए हमारी मदद करे, तब तो उसने कुछ किया नहीं। आज जब उन लोगों की बारी है तो ये जांच होगी, वो जांच होगी। हमें कोई जांच नहीं चाहिए, हमें सिर्फ फैसला चाहिए, क्योंकि प्रमाण तुम्हारे सामने है। मरने वालों ने तुम्हारा नाम लिया, यही हम लोग भी जानते हैं, वही सारी दुनिया जानती है। हमें सिर्फ जजमेंट चाहिए।
आपको बता दें कि मृतका का गैंगरेप किया गया था। इस दौरान दो आरोपियों ने जेल से छूटने के बाद पीड़िता को जला दिया था, जिसके बाद पीड़िता ने Delhi के Safdarjung अस्पताल में दम तोड़ दिया। फिलहाल मामले में उच्च स्तरीय जांच चल रही है। उन्नाव से विशाल सिंह चौहान की रिपोर्ट।